हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग? आप सारे वीडियो अच्छे से देख रहे होगे, वीडियो समझ में भी आ रहे होगे। यदि समझ में नहीं आ रहे हो तो कमेंट में बताना, मैं आपको समझा दूंगा वापस से। ओके, हमने अभी तक क्या सीखा है? हमने अभी तक मेन तो जोन मार्किंग करना सीखा है कि हम जोन मार्किंग किस तरह से करते हैं, डिमांड जोन का मार्किंग किस तरह से करते हैं और सप्लाई जोन का मार्किंग किस तरह से करते हैं। आज हम क्या सीखने वाले हैं? तो आज हम सीखेंगे एवरेज के बारे में। आपने काफ़ी बार market में सुना होगा कि market अभी अप ट्रेंड में चल रहा है, market अभी डाउन ट्रेंड में चल रहा है या फिर साइडवेज market है। तो किस तरह से हमें पता चलेगा market साइडवेज है, अप है या डाउन है? तो उसके रिगार्डिंग हमें एक इंडिकेटर को यूज़ करना है। वो कौन सा इंडिकेटर है? Simple moving average. समझ गए? सिंपल मूविंग एवरेज का इंडिकेटर यूज़ करना है। यदि आप जीरोधा का अकाउंट यूज़ कर रहे हो या फिर एंजल का अकाउंट यूज़ कर रहे हो, आप किसी भी स्टॉक ब्रोकर का अकाउंट यूज़ कर रहे हो, उसमें चार्ट में आपको सेटिंग्स में जाके एवरेज का इंडिकेटर यूज़ करना है। उसमें भी सिंपल मूविंग एवरेज। मैं आपको एक बार बता देता हूँ, अभी जो मैं चार्ट यूज़ कर रहा हूँ, ये चार्ट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये सॉफ्टवेयर जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो शेर खान का सॉफ्टवेयर है। शेर खान में मैंने डीमैट अकाउंट ओपन करवाया है। यदि आपको ये वाला सॉफ्टवेयर यूज़ करना है तो आप शेर खान में डीमैट अकाउंट ओपन करवाइए ताकि आपको ट्रेड टाइगर का सॉफ्टवेयर यूज़ करने को मिले। और इस सॉफ्टवेयर की सारी सेटिंग्स मैंने वीडियोस में बनाई हुई है, वो वीडियोस की लिंक ऊपर आई बटन में होगी, आप जाके देख लेना। ओके, आप सबके डीमैट अकाउंट में कुछ इस तरह से चार्ट दिख रहा होगा, कैंडल इस कैंडल पैटर्न का इस तरह से कुछ चार्ट आपको दिख रहा होगा। इसमें अभी कुछ भी इंडिकेटर नहीं लगा हुआ लगाया हुआ है। अब हम इसमें किस तरह से एवरेज का इंडिकेटर लगाते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा। कुछ नहीं करना है, यहाँ ऊपर स्टडीज़ में जाना है। स्टडीज़ में जाके आपके पास एक पूरा इंडिकेटर का बॉक्स आ जाएगा, उसमें एवरेज को सिलेक्ट करना है। यदि आप शेर खान, जीरोधा किसी में भी आपका अकाउंट है या फिर एंजल में भी अकाउंट है, उसमें भी इस तरह से ही आता है, कुछ अलग नहीं रहता है, थोड़ा बहुत अलग रहता है। वो भी आपको नहीं समझ में आता है तो आप यूट्यूब में वीडियो सर्च वीडियोज़ में भी देख सकते हो, यूट्यूब में सर्च करके देख सकते हो किस तरह से मूविंग एवरेज को लाया जा सकता है। हमें कौन सा मूविंग एवरेज लेना है? हमें सिंपल मूविंग एवरेज लेना है, ठीक है, सिंपल मूविंग एवरेज। और एवरेज टाइम पीरियड क्या रखना है? तो कि फिफ्टीज़ का। समझ में आ गया सबको? इसे मैं थोड़ी बोल्ड कर देता हूँ ताकि हमें दिखे चार्ट पे ज़्यादा। ये आ गई हमारी एवरेज वाली इंडिकेटर। अब हमने एवरेज को फिफ्टी क्यों रखा? फिफ्टी का मतलब है कि प्राइस जहाँ पे भी अभी है उधर से आप पचास कैंडल को काउंट करना, उसकी जो एवरेज रहती है उसकी एवरेज की ये जो लाइन है इसे हम सिंपल मूविंग एवरेज बोलते हैं। और डायरेक्ट टाइम फ्रेम पे एवरेज अलग अलग रहती है। क्यों अलग अलग रहती है? यदि एक डेली का चार्ट है तो डेली में डेली की पचास कैंडल रहेगी तो पचास दिन की कैंडल रहेगी, ठीक है। यदि हम वीकली क्या करते हैं तो वीकली में पचास वीक की कैंडल रहेगी। यदि हम मंथली की करते हैं तो मंथली में पचास मंथ की कैंडल रहेगी, ठीक है। इसलिए हर टाइम फ्रेम पे मूविंग एवरेज अलग अलग रहेगी। देखिए अभी डेली पे मूविंग एवरेज कैसी है, वीकली पे मूविंग एवरेज कैसी है, दिख रही है ना। अब मंथली पे मूविंग एवरेज कैसी है, मंथली पे एकदम बॉटम में ये रेड हो गई, क्वार्टरली पे क्वार्टरली पे टोटली रेड है। इसलिए मूविंग एवरेज को हर टाइम फ्रेम पे अलग अलग हो सकती है। अब इस मूविंग एवरेज हमें चार्ट में क्या रिप्रेजेंट करती है, तो मूविंग एवरेज को देख के हमें पता चलेगा कि market अभी अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में या फिर market साइडवेज है। हम इस मूविंग एवरेज को, हम इस सिंपल मूविंग एवरेज को किस काम के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो मैं इसे आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि ट्रेंड को देखते हुए हम हमारा जोन मार्किंग करने में पता चलेगा कि यदि प्राइस यहाँ पे आती है तो market के ट्रेंड को देखते हुए हमारा जोन चलेगा कि नहीं चलेगा। अब हम आते हैं कि इस सिंपल मूविंग एवरेज को किस तरह से देखा जाता है, कि ट्रेंड चेक करने के लिए हम मूविंग एवरेज को किस तरह से देखते हैं। चलिए आते हैं इस पी पी टी पे। अब कुछ नहीं करना है, जो लास्ट वाली कैंडल रहती है उधर से सेवन कैंडल को काउंट करना है, one two three four five six और सेवन। जो सातवीं कैंडल रहेगी उधर पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो ट्रेंड लाइन को कहाँ पे क्रॉस करती है और जहाँ पे भी क्रॉस करती है उधर एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी है। मैं आपको चार्ट पे भी समझाऊंगा, अभी फिलहाल इस इसे देख इसे देख लीजिए। और अब क्या करना है, तो अब इसे हम इस क्रॉस को हम एक घड़ी की तरह यूज करेंगे। कैसे कि मान लीजिए यहाँ पे ट्वेल्व ओ क्लॉक, यहाँ हो गया थ्री ओ क्लॉक, यहाँ हो गया सिक्स ओ क्लॉक और यहाँ हो गया नाइन ओ क्लॉक। समझ में आ गया। अब प्राइस प्राइस मतलब कि मूविंग एवरेज ट्वेल्व ओ क्लॉक और six sorry twelve o'clock और थ्री ओ क्लॉक के बीच में रहती है तो ट्रेंड अप ट्रेंड है, और एवरेज थ्री ओ क्लॉक और सिक्स ओ क्लॉक के बीच रहती है तो डाउन ट्रेंड चल रहा है, और थ्री ओ क्लॉक के आसपास जो ट्रेंड लाइन रहती है तो market साइडवेज है। ओके, इतना समझ में आ गया। कुछ नहीं करना है, सेवन कैंडल को काउंट करना है, एक वर्टिकल लाइन और वर्टिकल लाइन और ट्रेंड लाइन जहाँ पे क्रॉस कर रही है उधर एक हॉरिजॉन्टल लाइन। ओके, अब हम आते हैं एग्जाम्पल पे। मैं आपको लाइव चार्ट पे दिखाता हूँ कि किस तरह से मूविंग एवरेज को देखा जाता है। ये बी एच ई एल का डेली का चार्ट है, ठीक है। तो seven candle one two three four five और सिक्स, सेवन कैंडल पे वर्टिकल लाइन, और जहाँ पे भी ये वर्टिकल लाइन और ट्रेंड लाइन क्रॉस कर रही है उधर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है। ये जो एवरेज है और ट्वेल्व ओ क्लॉक और थ्री ओ क्लॉक के बीच में, इसका मतलब कि बी एच ई एल बेल में डेली पे ट्रेंड अप है। समझ में आ गया। अब हम वीकली पे चेक करते हैं।
वीकली वीकली पे seven candle, one two three four five six और सेवन, सेवन कैंडल पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन और यहाँ पे एक vertical line. Twelve o'clock और थ्री ओ क्लॉक के बीच में एवरेज है, तो इसका मतलब ट्रेंड अप है। अब जाते हैं मंथली पे, seven candle, one two three four five six और सेवन, एक वर्टिकल लाइन और एक हॉरिजॉन्टल लाइन। मंथली पे भी ट्रेंड अप है। क्वार्टरली पे जाते हैं, seven candle, one two three four five six और सेवन, सेवन कैंडल पे एक वर्टिकल लाइन और एक हॉरिजॉन्टल लाइन, तो यहाँ पे ट्रेंड डाउन है। पहल में बी एच ई एल के STOCK में डेली, मंथली, वीकली सभी पे ट्रेंड अप था, लेकिन क्वार्टरली पे ट्रेंड डाउन है क्योंकि प्राइस थ्री ओ क्लॉक और सिक्स ओ क्लॉक के बीच में है। इसलिए अभी मैंने आपको पहले समझाया कि हर एक STOCK में टाइम फ्रेम पे डिपेंड करेगा कि ट्रेंड अप है कि डाउन है, और हमें कौन से टाइम फ्रेम को कंसीडर करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। ओके, अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। एक जो मैंने बॉक्स ड्रॉ किया हुआ है वो किसके लिए, वो मैं आपको पहले समझा देता हूँ कि हम जब जोन मार्किंग करते हैं तो हम कौन से टाइम फ्रेम पे जोन मार्किंग करेंगे उसके बिहाफ पे हमें इस चार्ट को फॉलो करना है। ये चार्ट जो है उसका स्क्रीनशॉट लेके आप जेरोक्स करके अपने डेस्क पे रख दीजिएगा, क्योंकि आप जब भी भी जोन मार्किंग करने बैठोगे तभी आप इस चार्ट को देखते हुए जोन मार्किंग करना है। किस तरह से मैं आपको समझाता हूँ। चलिए अभी हम मंथली में मंथली चार्ट में कोई जोन मार्किंग कर रहे हैं उसे हम एम I T trade बोलेंगे, मंथली टाइम फ्रेम का ट्रेड। ओके, हम M I T zone find कर रहे हैं तो एम I T zone में हमें क्या करना है, मंथली पे हमें एक लोकेशन मार्क करना है। लोकेशन मतलब जोन, हम जो जोन मार्किंग करते हैं ना वो मंथली पे हमें लोकेशन मार्क करना है। अब ट्रेंड हमें वीकली पे चेक करना है। मैंने आपको बताया कि ट्रेंड किस तरह से चेक किया जाता है सेवन कैंडल को काउंट करके, तो उस तरह से हमें ट्रेंड वीकली पे काउंट करना है और एंट्री और स्टॉप लॉस एग्जीक्यूशन हमें डेली पे रखना है। ओके, हम W I T trend find कर रहे हैं तभी वीकली टाइम फ्रेम वाला, तो उसमें वीकली पे हमें लोकेशन मार्क करना है, डेली पे हमें ट्रेंड चेक करना है और एक सौ पच्चीस मिनट और पचहत्तर मिनट पे एग्जीक्यूशन मार्क करना है। अब एक सौ पच्चीस मिनट और पचहत्तर मिनट ही क्यों, पहले उसकी बात करते हैं। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, कोई बात नहीं, आप कंटिन्यू रखिए, मैं आपको चार्ट पे मार्किंग करके भी दिखाऊंगा। अभी हम एक सौ पच्चीस मिनट और पचहत्तर मिनट ही क्यों कंसिडर करते हैं, तो market जब सवा नौ बजे ओपन होता है और साढ़े तीन बजे क्लोजिंग आता है, तब पूरा दिन market में तीन सौ पचहत्तर मिनट market चालू रहता है। तो तीन सौ पचहत्तर मिनट market चालू रहता है, उसका डिवाइडेड बाय आप एक सौ पच्चीस मिनट कीजिए तो पूरे दिन की तीन कैंडल फॉर्म होगी। एक सौ पच्चीस मिनट की पूरे दिन की तीन कैंडल फॉर्म होगी। अब तीन सौ पचहत्तर मिनट market चालू रहता है डिवाइडेड बाय सेवेंटी फाइव मिनट, तो कितनी कैंडल फॉर्म होगी पूरे दिन की market में? सेवेंटी फाइव मिनट की पांच कैंडल होगी। अब हम सिक्सटी मिनट को कंसिडर करते हैं, चलिए कि three seventy five divided by six zero. यदि हम सिक्सटी मिनट की कैंडल लेते हैं तो हमें market में कितनी कैंडल मिलेगी पूरे दिन की? तो सिक्स पॉइंट टू फाइव इतनी कैंडल हमें market में मिलेगी। तो ये जो पॉइंट वाली कैंडल है ना, उसे हम एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए कि मैंने सेवेंटी फाइव मिनट्स की कैंडल ली, तो सेवेंटी फाइव मिनट्स की कैंडल में पूरे दिन की कितनी कैंडल बनेगी? पूरे दिन की पांच कैंडल बनेगी, एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। तो ये पांचों पांच कैंडल पूरे सेवेंटी फाइव मिनट की रहेगी। यदि मैं सिक्सटी मिनट की कैंडल लेता हूँ तो सिक्सटी मिनट की कैंडल में ये जो छः कैंडल है वो छः कैंडल पूरी सिक्सटी मिनट की रहेगी, लेकिन ये जो पॉइंट ट्वेंटी फाइव वाली है ना, तो लास्ट वाली कैंडल में सिक्सटी मिनट के पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट ही टाइम रहेगा उसमें, तो हमें एक्यूरेसी नहीं आएगी। तो इसलिए हम सेवेंटी फाइव मिनट और वन ट्वेंटी फाइव मिनट को कंसिडर करते हैं। समझ में आ गया आपको? अब हम जब D I T trade find करते हैं डेली टाइम फ्रेम वाला, तो डेली टाइम फ्रेम वाला ट्रेड में हम क्या करते हैं, तो डेली पे हम लोकेशन मार्क करेंगे, डेली पे हम जोन मार्किंग करेंगे, सेवेंटी फाइव मिनट और सिक्सटी मिनट पे हम ट्रेंड चेक करेंगे कि ट्रेंड अप है कि डाउन है। फिफ्टी मिनट और टेन मिनट पे हम एग्जीक्यूशन मार्क करेंगे, स्टॉप लॉस और एंट्री रखेंगे। और H I T trade hourly time frame, तो इसे हम कंसिडर करना ही नहीं है, इसे हमें लेना ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो आवरली वाला ट्रेड है और डेली वाला ट्रेड है उसको market की वॉलेटिलिटी ज़्यादा इफेक्ट करती है। यदि हमने D I T trend find किया हुआ है, हमने अच्छे से अच्छी एंट्री और अच्छे से अच्छा स्टॉप लॉस रखा हुआ है, हमारा जोन फुल ऑन स्ट्रांग है, लेकिन market में कभी ऐसी न्यूज़ आती है, कभी ऐसी अफवाह निकलती है, तो ऐसी सिचुएशन में हमारा अच्छा जोन भी स्टॉप लॉस हो सकता है। इसलिए हम डी I T और आवरली टाइम फ्रेम वाला जोन कभी भी मार्क नहीं करेंगे, बल्कि वीकली और मंथली का जोन, उसमें market की वॉलेटिलिटी का इफेक्ट नहीं रहता है। यहाँ पे यदि कोरोना जैसी न्यूज़ आती है, यहाँ पे यदि वॉर जैसी न्यूज़ आती है, यहाँ पे यदि बजट जैसी न्यूज़ आती है, तो ऐसी न्यूज़ बड़े टाइम फ्रेम के जोन को इफेक्ट नहीं करती है। हमने मंथली पर दे मंथली तक देखा है, लेकिन हम यहाँ पे क्वार्टरली भी देख सकते हैं कि क्वार्टरली टाइम फ्रेम पे हमें यदि जोन मिलता है तो तो क्वार्टरली टाइम फ्रेम पे जोन फाइंड करने के लिए हमें क्वार्टरली पे लोकेशन फाइंड करना होगा, मंथली पे हमें ट्रेंड चेक करना होगा और वीकली पे हमें एग्जीक्यूशन और स्टॉप लॉस रखना होगा, एंट्री और स्टॉप लॉस रखना होगा, एग्जीक्यूशन देना होगा, ठीक है। अभी हाफ ईयरली पे, तो हाफ ईयरली पे भी सेम, हाफ ईयरली पे हमें लोकेशन मार्क करना है, क्वार्टरली पे हमें ट्रेंड चेक करना है और मंथली पे हमें एग्जीक्यूशन मार्क करना है। समझ में आ गया? हम ज़्यादातर वीकली, मंथली, क्वार्टरली पे ही फोकस करेंगे। हाफ ईयरली यदि हमें मिलता है तो इससे अच्छी बात कोई नहीं, क्योंकि हाफ ईयरली सिक्स मंथ की कैंडल है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल रहती है। इतना आपको समझ में आ गया? इसे आप नोट्स में भी लिख सकते हैं, इसका जेरोक्स निकाल के डेस्क पे भी रख सकते हैं। अब इसे मैं प्रैक्टिकल समझाऊंगा कि इसे कंसिडर करते हुए हम किस तरह से जोन मार्किंग करते हैं। ओके, हम आते हैं किसी भी एक STOCK को ले लेते हैं। ये एस बी आई का चार्ट हमारे पास ओपन है, उसमें हम जोन मार्किंग करेंगे। तो हम पहले क्या फाइंड करेंगे, चलिए हम पहले M I T trade find करते हैं। M I T trend find करने के लिए हमें मंथली पे पहले लोकेशन और जोन मार्किंग करना है। ठीक है, तो हम मंथली पे चले जाएंगे। मंथली सबसे पहला स्टेप करंट market प्राइस पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है। ये हमने हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर दी। अब हमें क्या करना है, अब हम डिमांड जोन फाइंड कर रहे हैं, इसलिए हमें नीचे की ओर देखना है, हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे लेफ्ट साइड। तो हमें नीचे की ओर एक एक्सप्लोजिव ग्रीन कैंडल फाइंड करनी है। तो हमें एक एक्सप्लोजिव ग्रीन कैंडल मिल गई यहाँ पे। ओके, ये हमारी लेग आउट कैंडल हो गई। इसके साथ बेस कैंडल है क्या, तो इसके साथ बेस कैंडल भी है। चलिए अब इसके साथ लेगिंग कैंडल है क्या, तो लेगिंग कैंडल भी है। तो rally base rally, rally base rally, R B R pattern हमें यहाँ पे मिलता है। तो हमें जोन मार्किंग करने के लिए किस तरह से करना है, बेस कैंडल की हाईएस्ट बॉडी और बेस कैंडल की लोएस्ट वीक, ये हमारा जोन मार्किंग हो गया, लोकेशन मार्किंग हो गया। ठीक है, इतना समझ में आ गया सबको। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप, मंथली का M I T zone find कर रहे हैं, इसलिए मंथली पे हमने लोकेशन तो मार्क कर दिया। अभी वीकली पे हमें ट्रेंड चेक करना है। तो चलिए वीकली पे ट्रेंड चेक कर लेते हैं। वीकली पे ट्रेंड क्या है, तो एक vertical line one two three four five six seven, seven candle पे एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ की। अब वर्टिकल लाइन और ट्रेंड लाइन जहाँ पे भी एक दूसरे को क्रॉस कर रही है उधर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। ये मैंने दोनों बोल्ड कर दिए ताकि डिफरेंस पता चले। अब यहाँ पे क्लॉक के वाइज देखना है, ट्वेल्व ओ क्लॉक और थ्री ओ क्लॉक के बीच में लाइन ऊपर की ओर जा रही है, तो अभी market में एस बी आई में ट्रेंड स्ट्रांगली अप है। चलिए हमें पता चल गया ट्रेंड अप है, अब हम इसे मिटा देते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या रहेगा, हमने ट्रेंड को तो चेक कर लिया, अब एग्जीक्यूशन हमें डेली पे फाइंड करना है। एग्जीक्यूशन मतलब एंट्री और स्टॉप लॉस, तो डेली पे हम एंट्री और स्टॉप लॉस को रखते हैं। चलिए अब डेली पे जाते हैं, तो डेली पे अब हमें कहाँ पे एक जोन मिलता है, यहाँ पे ही मिल गया रैली चार बेस कैंडल वाला और रैली रैली रैली, तीन एक्साइटिंग कैंडल है। प्राइस को यहाँ से लेके यहाँ तक ले जाने वाला ओरिजिन पॉइंट कौन सा है, ए वाला। रैली चार बेस कैंडल रैली रैली। अब इस जोन को मार्क कर देते हैं। तो जोन मार्किंग में मैंने आपको सिखाया है कि बेस कैंडल की हाईएस्ट बॉडी और बेस कैंडल की लोवेस्ट वीक, तो इस वीक इस बेस कैंडल की लोवेस्ट वीक क्या है और इसमें हाईएस्ट बॉडी किसकी है, तो ए वाली दूसरी वाली बेस कैंडल की। ठीक है, तो प्रोक्सिमल लाइन और डिस्टल लाइन हमने रख दी। प्रोक्सिमल लाइन से थोड़ा ऊपर हम एंट्री रखेंगे, डिस्टल लाइन से थोड़ा नीचे हम स्टॉप लॉस रखेंगे। तो यह हो गई अपनी एंट्री और स्टॉप लॉस, समझ में आ गया। अब जब भी भी प्राइस यहाँ पे आएगी तो यहाँ से आपको वन is to to का टारगेट आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि हमने M I T zone find किया हुआ है और मंथली टाइम फ्रेम वाला जोन हमेशा पावरफुल रहता है, उससे market की वॉलेटिलिटी से कुछ लेना देना नहीं है।
हमें यहाँ पे तो एंट्री मिलती है चलिए, लेकिन यहाँ पे भी एक एंट्री मिलती है, तो क्या हम इसे कंसिडर कर सकते हैं? पहले हमें प्रेफरेंस हमारी यही रहेगी कि हम लोकेशन के आसपास ही एंट्री रखें। तो ये लोकेशन के आसपास एंट्री हो गई। यदि हम यहाँ पे एंट्री रखते हैं, सेकंड, यहाँ पे एंट्री और यहाँ पे स्टॉप लॉस रखते हैं, तो क्या ये वैलिड है कि नहीं है? हाँ वैलिड है, लेकिन जब भी भी, भी लोकेशन से एग्जीक्यूशन दूर रहता है तब हम ट्रेंड का सहारा लेते हैं। तो अभी ट्रेंड चेक करना रहेगा कि ट्रेंड अप है, जो ट्रेंड अप रहेगा तभी हम एग्रेसिव एंट्री रखेंगे। तो यहाँ पे प्राइस ने प्रॉपर एंट्री भी दी है और यहाँ पे जब एंट्री दी, मान लीजिए आगे की कुछ कैंडल बनी नहीं है, यहाँ तक है, तो यहाँ से हम ट्रेंड चेक कर लेते हो। तो ट्रेंड तो स्ट्रांगली अप ही है, उसमें कोई दो बात नहीं है, स्ट्रॉन्ग अप है, इसलिए हम एग्रेसिव एंट्री लेते हैं। तो एग्रेसिव एंट्री हमने यहाँ पे ली और इसमें वन is to to का टारगेट मिल भी गया होगा, यहाँ तक मिला है नहीं, one is to fifty five डेढ़ का टारगेट मिला है। प्राइस यहाँ तक आएगी तो हमें आसानी से वन is to to का टारगेट मिल जाएगा। अभी एक से दो दिन में टारगेट मिल जाएगा हमें। तो अच्छे जोन आपको पाँच से दस दिन में वन is to to का टारगेट दे सकते हैं, लेकिन खास ध्यान दीजिएगा एग्जीक्यूशन और लोकेशन दोनों कोइंसाइड करते हैं, ऐसे ही हमें जोन फाइंड करनी है, हमें एग्रेसिव एंट्री नहीं लेनी है। यदि आप एग्रेसिव एंट्री लेते हो तो market का पर्टिकुलर STOCK का ट्रेंड स्ट्रांगली अप होना चाहिए। जैसे एस बी आई का ट्रेंड अप है, इसलिए हमने एग्रेसिव एंट्री ली और एग्रेसिव एंट्री चल भी गई। अब हमारी मेन एंट्री तो यही रहेगी, क्योंकि हमें जब भी प्राइस में रॉकेट वाली रैली एंजॉय करनी है तब हमारी मेन एंट्री यही रहेगी। प्राइस यहाँ पे आएगी तभी ऊपर की ओर रॉकेट होगी, यहाँ से वन is to to का ही टारगेट दे सकती है, उससे ज़्यादा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा वन is to three का टारगेट दे सकती है। अब आप सबके मन में एक बात आ रही होगी कि हमने जो मंथली पे लोकेशन मार्क किया है तो हम इधर डायरेक्ट एंट्री और स्टॉप लॉस क्यों नहीं रख सकते, तो आगे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चलिए हमने यहाँ पे एंट्री और स्टॉप लॉस रख दिया। अब एंट्री और स्टॉप लॉस तो रख दिया, लेकिन हमारा टारगेट इसमें बड़ा हो जाएगा। वन is to to का टारगेट लेने के लिए हमें सौ पॉइंट मैक्सिमम सौ पॉइंट कवर करने होंगे, क्योंकि तिरेपन का एस एल है हमारे पास, तो उसको वन is to to के टारगेट के हिसाब से एक सौ बीस पॉइंट का टारगेट लेना पड़ेगा, तो ये सबसे ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए हम छोटा टारगेट ही रखते हैं और छोटा एस एल ही रखते हैं। अभी मान लीजिए कि प्राइस यहाँ से ऊपर की ओर जा रही थी, यहाँ पे एक बेस कैंडल फॉर्म की। बेस कैंडल का मतलब क्या है कि बायर और सेलर इक्वल कंडीशन में है। अब जब बायर विन विन सिचुएशन में थे तभी प्राइस को ऊपर लेके गए, तो इसका मतलब यहाँ पे बाहुबली का पेंडिंग ऑर्डर सबसे ज़्यादा रहेगा। तो बाहुबली का पेंडिंग ऑर्डर कहाँ पे रहेगा, इंस्टीट्यूट वाले का पेंडिंग ऑर्डर कहाँ पे ज़्यादा रहेगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, कहाँ पे?
तो यहाँ मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि कोई एक नंबर के इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे ऑर्डर लगाया, दो नंबर के इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे ऑर्डर लगाया, तीन नंबर ने यहाँ, चार यहाँ, पाँच यहाँ। तो पेंडिंग ऑर्डर के यहाँ पे ऑर्डर लगाने के पार्टीशन है, पूरी कैंडल में अलग अलग जगह पे ऑर्डर है। तो हमें कौन से ऑर्डर को फॉलो करना है, हम सारे ऑर्डर को फॉलो करते बैठेंगे तो हमारा टारगेट लंबा हो जाता है। हमने अभी देखा फिफ्टी के सामने हमें सौ पॉइंट का टारगेट है, तो उतना टारगेट मिलने में टाइम लगेगा हमसे, हमें कम से कम एक दो महीने तीन महीने भी लग सकते हैं, जिससे हमारा कैपिटल भी ब्लॉक हो सकता है। हमें ऐसा नहीं करना है। तो फिर अब हमें क्या करना है, तो इस पूरी बेस कैंडल में सबसे ज़्यादा ऑर्डर कहाँ पे, तो वो देखने के लिए हम डेली पे गए थे। तो डेली पे हमें पता चला कि इस पूरी मूव का ओरिजिन यहाँ पे है। जब प्राइस यहाँ पे ऊपर गई, चार बेस कैंडल बनी, बायर और सेलर की फाइट चली, उसमें रिजल्ट ये आया कि बायर के पेंडिंग ऑर्डर सबसे ज़्यादा थे, इसलिए प्राइस ने यहाँ से एक बड़ी रैली दी, प्राइस यहाँ से रॉकेट हुई। तो इसका मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा पेंडिंग ऑर्डर हो गए। समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट चार्ट पे आते हैं, अशोक लेलैंड का चार्ट है। तो इसमें हम मंथली फाइंड करते हैं। चलिए पहले तो मंथली में हमें जोन मिलता है कोई, कुछ नहीं करना है। जोन फाइंड करने के लिए पहले एक horizontal line current market price पे रखनी है। यहाँ पे हमें कोई जोन मिलता है तो यहाँ पे है एक एक्सप्लोजिव ग्रीन कैंडल। तो एक्सप्लोजिव ग्रीन कैंडल तो है अपने पास, अभी बेस कैंडल है क्या, तो अपने पास बेस कैंडल भी है, लेकिन एक लेगिंग कैंडल है क्या, लेगिंग कैंडल नहीं है। तो जोन हमेशा लेगिंग बेस लेग आउट पे ही कंसिडर किया जाता है। तो यहाँ पे लेगिंग कैंडल नहीं है, तो क्या हम इसे कंसिडर कर सकते हैं क्या? नहीं, ये हमारे लिए जोन नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास बेस कैंडल है और लेग आउट कैंडल है, लेगिंग कैंडल नहीं है। ये सारी बेस कैंडल है यहाँ तक। ओके, तो अब हम जाते हैं क्वार्टरली पे, शायद हमें क्वार्टरली पे कोई जोन मिल जाए। तो जोन बनने के लिए पहले तो एक करंट market प्राइस पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की। अब यहाँ से हमें नीचे की ओर देखना है, हमें यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल मिली है, उसके साथ बेस कैंडल मिली, हाँ मिली, एक दो तीन, तीन बेस कैंडल मिली और लेगिंग कैंडल भी यहाँ पे मिल गई। तो लेगिंग बेस लेग आउट, ये प्रॉपर जोन का फॉर्मेशन मिल गया, प्रॉपर जोन का सेटअप मिल गया। तो इसे अब हम मार्क कर देते हैं। चलिए, highest body of the all base candle और lowest wick of the all base candle. ठीक है, यह हो गया अपना जोन। सॉलिड कर देते हैं, इसे थोड़ा बोल्ड कर देते हैं ताकि आपको दिखे आसानी से। जहाँ पे भी मेरा कर्सर जाता है आप अपनी नज़र उधर ही रखिएगा, आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए। अब हमें क्वार्टरली पे लोकेशन मिल गया है। चलिए, अब क्वार्टरली पे लोकेशन है तो हमें ट्रेंड कहाँ पे चेक करना है? क्वार्टरली पे लोकेशन है तो हमें ट्रेंड चेक करना है मंथली पे। तो आइए मंथली पे चलते हैं।
ट्रेंड चेक करने के लिए vertical line seven candle, one two three four five six और सेवन, सेवन कैंडल पे वर्टिकल लाइन, और जहाँ पर भी वर्टिकल लाइन और ट्रेंड लाइन एवरेज लाइन जहाँ पे क्रॉस करती है उधर हॉरिजॉन्टल लाइन। हमें पता चल गया है कि प्राइस ट्वेल्व ओ क्लॉक और थ्री ओ क्लॉक के बीच में ट्रेंड लाइन ऊपर जा रही है, तो ट्रेंड स्ट्रॉन्गली अप है। इतना समझ में आ गया। अब हमें लोकेशन मार्क करना है, तो लोकेशन हम कहाँ पे करेंगे? लोकेशन हम करेंगे वीकली पे। अभी वीकली पे जाएंगे तो वीकली पे हमें कोई लोकेशन मिलता है क्या? तो हमें यहाँ पे एक लोकेशन मिलता है, drop base rally rally, D B R pattern है, दो एक्साइटिंग ग्रीन कैंडल है। इसका मतलब प्राइस ऊपर से नीचे की ओर आई, प्राइस में एक बेस कैंडल फॉर्म की, उसके बाद रिवर्स करके दो एक्साइटिंग ग्रीन कैंडल फॉर्म की, तो इसका मतलब हमें यहाँ पे एक एग्जीक्यूशन मिल गया। ये हमारी एंट्री और ये रहेगा अपना स्टॉप लॉस। तो ये पूरी क्वार्टरली की लोकेशन में सबसे ज़्यादा इंस्टीट्यूट के पेंडिंग ऑर्डर यहाँ पे रहेंगे। बाकी पूरी कैंडल में ऑर्डर तो रहते ही है पूरी जोन में, क्वार्टरली की पूरी जोन में ऑर्डर रहेंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा ऑर्डर यहाँ पे रहेंगे और हमें सबसे ज़्यादा ऑर्डर वाले मूव को ही कंसिडर करना है, उसे ही फॉलो करना है। समझ में आ गया। और हमें एक और एग्जीक्यूशन मिलता है यहाँ पे, ये वाला पॉइंट, इसे हम एक्साइटिंग कैंडल कंसिडर कर सकते हैं, कोई बात नहीं, क्योंकि इस पूरी मूव का ओरिजिन कौन सा है, ए वाला। तो यदि ये वाला स्टॉप लॉस होता है, ऊपर वाला जोन स्टॉप लॉस होता है, तो हम यहाँ पे एंट्री और यहाँ पे स्टॉप लॉस रख सकते हैं। समझ में आ गया आपको इतना? हमने एस बी आई में मंथली वाला M I T zone find किया और अशोक लेलैंड में हमने Q I T zone find किया। अब हम नेक्स्ट चार्ट ले लेते हैं, मारुति का चार्ट लीजिए। चलिए, अभी मारुति में क्वार्टरली पे हमें कोई जोन मिलता है, तो क्या हाँ, क्वार्टरली पे हमें यहाँ पे एक जोन मिलता है, ड्रॉप बेस रैली। पहले करंट market प्राइस पे हॉरिजॉन्टल लाइन। अब यहाँ से नीचे की ओर देखना है तो हमें एक एक्साइटिंग क्वार्टरली की ग्रीन कैंडल मिली है, तो हमें इसे कंसीडर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मैंने आपको पहले बताया था, चालू मंथ, चालू ईयर, चालू वीक की कैंडल हमें कंसीडर नहीं करनी है, क्योंकि ये कैंडल अभी भी चालू है, ये कैंडल हमें कंसीडर नहीं करनी है, तो इसे हम भूल जाते हैं। अब यहाँ से नीचे कोई जोन मिलता है? नहीं मिलता है, तो हम आते हैं मंथली पे। मंथली पे हमें कोई जोन मिलता है क्या? ये मंथली की चालू कैंडल हम कंसीडर नहीं करेंगे, लेकिन ये वाली कैंडल तो कंसीडर कर सकते हैं ना, तो क्या हाँ कर सकते हैं। तो हमारे पास लेग आउट कैंडल है, बेस कैंडल भी है और लेगिंग कैंडल भी है, तो हम इसे जोन मार्किंग कर सकते हैं क्या? चलिए कर लेते हैं, highest body and lowest wick. अब आप ध्यान से सुनिएगा, हम एक्साइटिंग कैंडल और बेस कैंडल के बीच जो डिफरेंस है उसके बारे में बात करेंगे। हमने यहाँ पे जोन मार्किंग तो कर दिया चलिए, लेकिन ये जो एक्साइटिंग कैंडल है उससे तो बड़ी बेस कैंडल है हमारे पास, तो क्या हम इसे एक्साइटिंग कैंडल कह सकते हैं क्या? कॉमन सेंस है, इसे हम एक्साइटिंग कैंडल नहीं कह सकते क्योंकि इससे बड़ी तो बेस कैंडल है। बेस कैंडल और एक्साइटिंग कैंडल की एक यूनिवर्सल नियम है कि बेस कैंडल छोटी रहती है और एक्साइटिंग कैंडल बड़ी रहती है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये भी बेस कैंडल ही हमें कंसिडर करनी होगी। तो इसे हम एक्साइटिंग कैंडल नहीं मानेंगे, हमें ये जोन नहीं है, हमारे लिए ये जोन नहीं है। ओके, अब हम जाते हैं वीकली पे। तो वीकली पे हमें जोन मिलता है, यहाँ पे मिल गया रैली, चार बेस कैंडल और रैली वाला। इस कैंडल को हम कंसिडर नहीं करेंगे, चालू वीक है इसलिए। तो हमें यहाँ पे जोन मिल गया। चलिए ओके, ये परफेक्ट जोन है rally base rally R B R pattern का। और एक और जोन हमें नीचे मिलता है रैली, ये बेस और रैली सिंगल बेस कैंडल वाला। अब हमें जब एक जोन मिल गया है तो हमें इस जोन की कुछ ज़रूरत नहीं है। यदि प्राइस यहाँ से नीचे की ओर आती है, इसे स्टॉप लॉस करती है, फिर उसके बाद हमें इस वाले जोन को कंसीडर करना है। तो अभी इसे मार्किंग करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हमें किसी भी STOCK में एक डिमांड जोन और एक सप्लाई जोन ही फाइंड करना है। वैसे हम डिमांड जोन और सप्लाई जोन पूरे चार्ट में देखने को बैठेंगे ना तो हमारे पास इतने डिमांड जोन सप्लाई जोन हो गए कि आप कंफ्यूजन हो जाएगी कि कहाँ पे एंट्री रखे, कौन सा जोन हमें अच्छा लग रहा है, कौन सा नहीं लग रहा है। इसलिए तो हमें यहाँ पे चलिए एक जोन मिल गया रैली बेस रैली का। ओके, वीकली का जोन है। अब हमें वीकली के जोन में, वीकली के लोकेशन में डेली पे हमें ट्रेंड चेक करना है। तो डेली पे चले जाते हैं। अब मैं डायरेक्ट ट्रेंड चेक करता हूँ, एक दो तीन चार पाँच और छः और सात। इधर पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन, यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन। तो हमें पता चल गया कि ट्रेंड अप है। ठीक है, आपको बार बार लाइन ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट देख के भी पता चल सकता है कि ट्रेंड अप है कि डाउन है। डेली पे हमें ट्रेंड अप मिला। अब हम एक सौ पच्चीस मिनट पे जाएंगे क्योंकि लोकेशन वीकली का है तो एग्जीक्यूशन एक सौ पच्चीस मिनट और पचहत्तर मिनट पे होगा। ये जो वीकली का लाइन है वो हमारा लोकेशन है, तो उस लोकेशन के अंदर हमें कोई जोन मिलता है क्या? तो उस लोकेशन के अंदर हमें जोन मिलता है रैली, ये बेस और रैली। ये पूरी मूव की शुरुआत कहाँ से हुई है? इस पूरी मूव की शुरुआत यहाँ से हुई है। तो हमें जोन के अंदर कंसीडर करता हुआ एक एग्जीक्यूशन मिल गया है। ठीक है, ये लोकेशन और एग्जीक्यूशन प्रॉपरली कोइंसाइड कर रहे हैं। ये वीकली का लोकेशन है और एक सौ पच्चीस मिनट का एग्जीक्यूशन है। हम पचहत्तर मिनट पे भी देख लेते हैं कि पचहत्तर मिनट पे भी सेम पिक्चर है कि अलग है। तो पचहत्तर मिनट पे भी सेम पिक्चर है, ड्रॉप हो गया, दो बेस कैंडल और गैप अप के साथ रैली रैली रैली। ओके, तो यहाँ पे भी हम एंट्री रख सकते हैं और एक सौ पच्चीस मिनट पे भी एंट्री रख सकते हैं। हमें दोनों पे मिला, इसने दोनों में से किसी एक टाइम फ्रेम पे आप एंट्री रख सकते हो। अब मैंने आपको एस बी आई के STOCK में एग्रेसिव एंट्री का बताया था, तो उसी तरह इसमें भी एक एग्रेसिव एंट्री मिलती है।
एक सेकंड, ये आ रही ये वाली एंट्री, ठीक है। तो इस एग्रेसिव एंट्री को हम कंसीडर कर सकते हैं क्या? तो एग्रेसिव एंट्री को कंसीडर करने के लिए हमारे लिए ट्रेंड को अप होना ज़रूरी है, और वो भी नॉर्मल अपने स्ट्रॉन्ग वाला ट्रेंड अप होना चाहिए। यदि स्ट्रॉन्ग वाला ट्रेंड अप है तो हम इसे कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन मैं कभी भी एग्रेसिव एंट्री का प्रेफरेंस नहीं देता हूँ। मैं भी अभी कंजर्वेटिव एंट्री ही लेता हूँ, क्योंकि एग्रेसिव एंट्री स्टॉप लॉस होने के फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है और कंजर्वेटिव एंट्री स्टॉप लॉस होने के ओनली फाइव और टेन परसेंट चांस है। तो चलिए, आपको इतना समझ में आ गया। आज के लिए बस इतना ही था। इस वीडियो को दो बार देख लेना, खास करके इस टाइम फ्रेम वाले चार्ट को अपने बुक्स में लिख लेना, इसका स्क्रीनशॉट लेके जेरोक्स निकाल लेना, ठीक है। इसे मैं रुक एक बार क्लीन करवा देता हूँ ताकि आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकें। ओके, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका जेरोक्स निकाल लेना। अब हम आगे क्या बात करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम riskmanagement के बारे में बात करेंगे कि कितने STOCK हम बाई करेंगे, कितना रिस्क रहेगा हमारा, उसके बारे में बात करेंगे। और आज का लेक्चर हमारे लिए कीवर्ड है। तो चलिए, आपको इतना समझ में आ गया है। यदि समझ में नहीं आया है तो वीडियो दूसरी बार देख लेना, नहीं समझ में आता है तो कमेंट करना, बार बार बोल रहा हूँ कमेंट करना, मैं समझा दूंगा वापस से। और आपको चार्ट का सेटिंग्स नहीं मालूम है तो उसका वीडियो आई बटन में है, आप जाके देख लेना कि चार्ट्स में किस तरह से सेटिंग करना है। हाँ, यदि आपके पास जीरोधा का अकाउंट है या एंजल का अकाउंट है तो उसके लिए आप यूट्यूब में रैंडम वीडियो सर्च कर लेना, किसी और ने बनाया होगा वीडियो। मैंने सिर्फ ट्रेड टाइगर का, शेर खान का वीडियो बनाया हुआ है कि शेर खान का ट्रेड टाइगर का सॉफ्टवेयर किस तरह से यूज़ किया जाता है, उसमें टाइम फ्रेम कौन सा हमारे लिए अच्छा रहेगा, वो सब। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.